Hello my dear friend, you are again welcome to Wireless Era the YouTube channel and uh, I am welcoming you to PLC microcontroller and SCADA video lecture. So guys आप जानते हैं कि हमारा लास्ट चैप्टर जो कि PLC का supervisory control and data acquisition short form में SCADA बोलते हैं, आपको अब तक तो मालूम हो गया ही होगा। तो इसमें हम अभी तक VDU, operator console as well as display center and role of SCADA और introduction of SCADA देखे हैं। तो आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं RTU। RTU पढ़ने वाले हैं। RTU क्या होता है? Remote terminal unit. इसको बहुत ही अच्छे से देखेंगे। देखिए remote terminal unit इसका नाम होता है, remote terminal unit. इसका वर्क देखेंगे, इसका वर्किंग फंक्शन देखेंगे, कैसे वर्क करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो लेक्चर। इससे पहले आपको बता दें, अगर पीछे का वीडियो आपने नहीं देखा तो आप playlist में जा सकते हैं और देख सकते हैं। उससे पहले देखिए, आपको हम एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं कि ये जो भी नोट्स हैं आपको हिंदी में भी अवेलेबल हैं, क्योंकि हमने अपने वीडियो पे सब टाइटल हिंदी में इनेबल कर दिया है। तो आप सब टाइटल को इनेबल करके आप हिंदी में देख सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। ये पीछे का ये पीछे का देखिए, जो कल का वीडियो में हमने वीडियो जो भी पढ़ा था वो नोट्स हैं, आपको प्रोवाइड हम कर देंगे जैसे ही हमारा Syllabus खत्म हुआ, मतलब चैप्टर खत्म हुआ। तो आज के वीडियो में हम RTU देखने वाले हैं। RTU, RTU क्या होता है? देखिए RTU stand for remote terminal unit. देखिए RTU जो होता है इसका फुल फॉर्म होता है remote terminal unit. It is also called remote telemetry unit, remote telemetry unit, remote terminal unit या रिमोट टेलीमेट्री यूनिट। देखिए इसका वर्क क्या होता है। RTU is transfer the data with widely wider tele telemetry through wireless communication. देखिए वायरलेस कम्युनिकेशन के हेल्प से भी जो हमारा RTU, देखिए RTU means remote, remote means दूर, जो भी हमारे दूर पे सब स्टेशन या स्टेशन जनरेटिंग स्टेशन होते हैं, अगर उनका इन्फॉर्मेशन हमें गैदर करना है तो RTU के हेल्प से टेलीमेट्री भी होता है, जो कि एक प्रकार का मतलब कम्युनिकेशन सिस्टम होता है। इसके हेल्प से हम किसी भी data को वायरलेसली हम क्या कर सकते हैं, गेन कर सकते हैं। वायरलेसली हम क्या कर सकते हैं, मतलब हम पा सकते हैं, मतलब ऑब्टेन कर सकते हैं, राइट। RTU का यही वर्क होता है। RTU connect connect RTU connects field device similar to PLC like sensors, motors, actuator and etc। जो हमारा RTU होता है वो कनेक्ट करता है जो डिवाइस जैसे कि PLC को, PLC लाइक सेंसर्स हो गया, मोटर्स हो गया, इसको मतलब क्या करता है, ये कनेक्ट करता है। उसके बाद अगर नेक्स्ट पॉइंट देखें तो नेक्स्ट पॉइंट में लिखा है it has software setup that need to be run in it to configure the input output and control the data flow. जो RTU होता है वो जो भी सॉफ्टवेयर हम सेटअप करते हैं उसको क्या करता है, control करता है data फ्लो में। क्योंकि RTU का मेन मेन फंक्शन क्या होता है, जो भी हमारे रिमोट टर्मिनल होते हैं, जो भी हमारे रिमोट पे जो भी जनरेशन होता है, अगर data को गेन करना है तो हम RTU की हेल्प से remote terminal unit या रिमोट टेलीमेट्री यूनिट, उसकी हेल्प से हम data को क्या करते हैं, गेन कर लेते हैं, ऑब्टेन कर लेते हैं। देखिए RTU work on battery consumption. जो RTU होता है उसके लिए बैटरी का नीड होता है, battery consumption. Mostly solar plant is used as a main power source for RTU. RTU ने बताया कि जो वायरलेस, मतलब वायरलेस हम जो भी हमारा बहुत दूर पे हमारे कोई भी जनरेटिंग स्टेशन अगर उसका हमें data चाहिए तो उसके लिए वायरलेसली अगर हमें कोई भी चीज़ को data को ट्रांसफ़र करना है तो जाहिर सी बात है एनर्जी की नीड होगी। और एनर्जी का नीड अगर हम जैसे हमने बैटरी बताया तो ये वायरलेसली कैसे करेगा, with the help of satellite. Telemetry आ गया, टेलीमेट्री आप जानते होंगे कि with the help of satellite हम कैसे वायरलेसली कोई भी data को गेन करेंगे, तो उसके लिए हमें बैटरी का यूज करना पड़ेगा। तो RTU work on the battery consumption, इसीलिए जो solar pla solar power is used, जो भी हमारे मतलब सैटेलाइट में RTU हम लगाए होते हैं उसमें हम सोलर पैनल में यूज किए होते हैं, जो कि RTU को source as a energy provide करता है। उसके बाद RTU work on event trigger cycle, जो हमारा RTU होता है वो ट्रिगर साइकिल के मतलब ट्रिगर साइकिल के इवेंट पे बेस्ड होता है। That means when और required request is receive from client SCADA then it sends the data to it. मतलब इसमें ये कब वर्क करेगा, जब इसमें हम ट्रिगर करेंगे। दैट मीन्स जब हमें केवल हमें जब data की नीड होगी और जो हमारा क्लाइंट है, मतलब जो जैसे हम हैं, हमें कोई भी data की नीड है, कोई दूर दूर दराज जो भी हमारे सब स्टेशन है या जनरेटिंग स्टेशन है, अगर उसका हमें data चाहिए तो हम क्या करेंगे, RTU को सिग्नल प्रोवाइड करेंगे, ट्रिगर करेंगे। ट्रिगर करने के बाद अगर उसको पता चलेगा तभी वो केवल मतलब क्या करेगा, data को सेंड करेगा, राइट। तो ये RTU का वर्क हो गया। RTU केवल remote terminal unit, मतलब रिमोट जो कि दूर दराज है हमारे मतलब नेशनल लेवल पे या इंटरनेशनल लेवल पे जो भी हमारे जनरेटिंग स्टेशन है उनका हमें data को अगर ऑब्टेन करना है तो हम RTU की हेल्प से data को गेन कर लेते हैं। एक प्रकार का कम्युनिकेशन सिस्टम है, right. Last point, RTU has a automatic data and history storage facility. मतलब RTU जो होता है बहुत दिन के हिस्ट्री एज वेल एज डेटे को क्या करता है, ऑटोमेटिकली ऑटोमेटिकली क्या करता है, स्टोर किए रखता है। तो इस छोटे से वीडियो में हमने RTU का वर्क देखा, RTU का फुल फॉर्म देखा, RTU कैसे वर्क करता है, RTU में क्या मतलब बैटरी का हम यूज़ क्यों करते हैं, ये सैटेलाइट से कैसे लिंक होता है, हमने इस वीडियो में छोटे से वीडियो में हमने RTU का फंक्शन देखा। तो आई होप इस छोटे से वीडियो में आपको RTU समझ में आ गया। तो RTU इससे पहले कि हमने कम्युनिकेशन सिस्टम इन SCADA देखा कि कम्युनिकेशन सिस्टम जो होता है दो प्रकार का होता है, एक सिंगल चैनल होता है, एक मल्टी चैनल होता है, उसको भी हमने देख लिया। और उसके बाद M T U master terminal unit as well as data logger और रिपोर्ट जनरेशन, केवल तीन टॉपिक बचे हुए हैं, ये भी हम कवर कर लेंगे। तो अगेन I am saying, अगर आपको अभी भी कोई कंफ्यूजन हो तो don't forget to comment here on this channel as well as don't forget to share my channel. Thank you.